Uppcs Prelims Exam 2023 का महारिवीजन हम लोग कर रहे हैं और महारिवीजन में सबसे बड़ी बात यह है कि आप सभी ने ये बधाई के पात्र हैं आप लोग कि सफलतापूर्वक चार दिन व्यतीत कर लिए हैं। दस दिनों में हम पूरा सिलेबस पढ़ने जा रहे हैं और दस दिनों में से चार दिन व्यतीत हो चुके हैं, बचे छह दिन। अब पांचवें दिन का टारगेट देने जा रहा हूं। देखिए यहां पे एक दिन में एक हम टारगेट लेकर के चल रहे हैं और उस टारगेट के हिसाब से पढ़ रहे हैं और बाद में इसमें कई सारे टास्क मैं आपको दे रहा हूं। मैं पूरी आशा और उम्मीद ही नहीं कर रहा हूं, बल्कि पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट भी हूं कि आपको जो मैंने टारगेट दिया है उसमें आपने जितना पढ़ा है शायद ऐसा आपने कभी पढ़ा नहीं होगा। ये जो तरीका है, मेथड है कि भाई ऐसे कैसे हो गया, एक दिन में प्राचीन खत्म, एक दिन में मध्यकालीन खत्म, एक दिन में आधुनिक खत्म, एक दिन में विश्व का भूगोल खत्म, और अब पांचवा दिन है आपका भारत का भूगोल खत्म करने जा रहे हैं आप मेरे साथ। इंडियन ज्योग्राफी की क्लास कंप्लीट करने जा रहे हैं और इंडियन ज्योग्राफी की क्लास के बाद फिर अगली क्लास पॉलिटी की रहेगी। पॉलिटी के बाद फिर नेक्स्ट क्लास लेकर के आएंगे। नेक्स्ट क्लास में और पूरा जो है आपका current affairs भी कवर होगा, जीएस के सारे टॉपिक कवर होंगे, एग्जाम से जुड़ी हुई चीजें सारी कवर होंगी। ये आप लोगों के लिए एक चमत्कार चल रहा है और ऐसी चीजें अभी जल्दी देखिएगा। मैं ias वाले जो बच्चे हैं, जो एमपीपीएससी वाले बच्चे हैं, अब उनका भी टाइम बिल्कुल कम है, इक्कीस तारीख को एग्जाम है, तो आप लोगों का भी वीकली टारगेट मैं दस दिनों का लेकर के आने वाला हूं, एक दो दिन में अनाउंस कर रहा हूं, सबके लिए करूंगा। ias वालों के लिए अलग से टारगेट रहेंगी चीजें यही, पर उनके लिए एक अलग माहौल। दस दिनों में जो हमारा रिवीजन होता है, रिवीजन की है, रिवीजन रिकॉल की की है। आपको एग्जाम में रिकॉल कब होगा? जब आप रिवीजन करोगे। जो रिवीजन नहीं करेगा उसका एग्जाम में बुरा हाल होना है, तहस नहस हो जाएगा वो, वहां पे कुछ याद ही नहीं आएगा। यदि आप रिवीजन करके जाओगे तो आपका काम हो जाएगा। अब रिवीजन के तहत मैं आपको क्या दे रहा हूं, एक तो मैं आपको खुद की अपनी एक क्लास दे रहा हूं। ये क्लास एक जरिया है। अब आप खुद बताइए, यदि ये क्लास ना होती तो शायद संभव ही नहीं था कि एक दिन में इतना बड़ा सब्जेक्ट कंप्लीट कर लेते। तो मैं आपको एक सब्जेक्ट जो हमने, जैसे अभी ये हमारा नेक्स्ट डे का भारत का भूगोल जो है, ये हमारा फोकस डे है, फोकस सब्जेक्ट है, और इसमें जो है हम कंप्लीट इंडियन ज्योग्राफी पढ़ने जा रहे हैं इंटायर वीडियो से। मैंने एक इंटायर वीडियो बनाया था और सबसे पॉपुलर इंटायर वीडियो है ये। लगभग जो है इसमें चालीस लाख से ज्यादा बच्चे इस वीडियो को देख चुके हैं, बेनिफिट उनको उन्होंने पाया है। पचास लाख के आसपास बच्चे इसको देखने जा रहे हैं। और आपको पता होगा एक इंडियन ज्योग्राफी का master video बनाया था, वो लगभग जो है बड़ी खुशी की बात है अस्सी लाख बच्चों ने उसको देखा, अस्सी लाख व्यूज हैं उसमें। तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है किसी शिक्षक के लिए कि आप लोग, क्योंकि देखो आमतौर पे क्या होता है, आमतौर पे इतने व्यूज और इतनी चीजें जो एजुकेशन के कंटेंट हैं, खासकर क्योंकि मैं बहुत तथ्यात्मक चीजें पढ़ाता हूं, मैं कोई ऐसा नहीं रहता कि उसमें बहुत ज्यादा कॉमेडी, मजाक और ऐसी चीजें करूं, लेकिन और मेरा प्रयास ये रहता है कि वो कंटेंट आपका इंटरेस्टिंग रहे। तो ये तो दस घंटे में मैंने पढ़ाया था और दस घंटे बच्चे जुड़े और इसमें पढ़े, पचास लाख बच्चों ने देखा, ये एक बहुत बड़ी बात है, या पचास लाख बार देखा गया, पचास लाख व्यूज हैं इसमें।
तो अब ये आप लोगों को देखना है और इसमें जो है पूरा इंडियन ज्योग्राफी कवर कराया है, लेटेस्ट है आपका पूरा का पूरा, ठीक है। master video जो मैंने बनाया था वो आउटडेटेड हो चुका था, क्योंकि एटलीस्ट भारत में देखो इंडियन ज्योग्राफी को लेकर के काफी चीजें बदल गई, 370 हट गया, जम्मू कश्मीर और यूटीज चेंज हो गए, बहुत सारा डेटा ग्राफिक्स चेंज होता रहता है, इसीलिए मैं अपडेट करता रहता हूं सेशन। तो ये 10 घंटे का वीडियो आपको देखना है, पहले तो 10 घंटे का वीडियो आप देखेंगे इंडियन ज्योग्राफी का कंप्लीट इंटायर वीडियो, ठीक है। अब इसके साथ क्या करना है, खुद के नोट्स लेकर के बैठ जाना है ज्योग्राफी के, इंडियन ज्योग्राफी के, भारत के भूगोल के खुद के नोट्स ले जाना है, ठीक है। और साथ में घटना चक्र ले लेनी है। देखो घटना चक्र आपको अवश्य करनी है, घटना चक्र आपकी ये वाली है, आपके पास 2021 की है, 2022 की है, 2023 की भी आ चुकी है। ये घटना चक्र का खोल लीजिए चैप्टर, और जैसे जैसे मैं पढ़ाता जाऊं वैसे वैसे आप आगे बढ़ते जाएं। देखो क्लास में तो मैंने पूरा ही कोशिश किया कि हर एक टॉपिक को मैं छूं, लेकिन यहां पे क्या है ना, बहुत सारे डेटा वाइज बहुत सारी चीजें भी आपको नई मिल जाती हैं, तो इसलिए आपको एक बार लेटेस्ट घटना चक्र भी देख लेना है। मतलब ज्योग्राफी में बहुत पुरानी घटना चक्र नहीं होनी चाहिए कि आप 15 की, 16 की, 17 की घटना चक्र लेकर के बैठे हुए हैं। आप कोशिश करिए 21, 22, 23 में से कोई हो जाए, 20 की भी चल जाएगी, बाकी इससे पुरानी में डेटा में थोड़ा सा इशू आता है। तो क्लास आपको ओपन करनी है, 10 घंटे का सेशन है, 10 घंटे में कंप्लीट इंडियन ज्योग्राफी कवर होने वाली है, कंप्लीट होने वाली है, पूरी होने वाली है। और खुद के यदि नोट्स आपके हों तो नोट्स भी खोल के बैठिएगा, जैसे जैसे वीडियो चलता जाए वैसे वैसे आप अपने नोट्स और घटना चक्र के वो चैप्टर देखें जो क्लास में मैं पढ़ा रहा हूं, इससे आपको चीजें बढ़िया हो जाएंगी। तो एक काम तो ये कर लेना है आपको, ठीक है, बहुत बढ़िया रहेगा हमारा, और इससे ये कवर हो जाएगा। और फिर मैं आपका रिवीजन भी करा दूंगा, इसका महारिवीजन कराऊंगा। महारिवीजन लाइक एक लाइव शो रखूंगा, आपका लाइव शो रहेगा, और उसमें जो है मैं आपको भारत के भूगोल से जुड़े हुए टॉपिक्स को क्या कराऊंगा, रिवाइज करा दूंगा, ठीक है। तो ये आपको दिमाग में बैठा लेना, ये हमारे पांचवें दिन का रिवीजन है और इसमें हम भारत के भूगोल को लेकर के चल रहे हैं, प्री और प्रीलिम्स एग्जाम को ध्यान में रखते हुए। ये आप सभी के लिए एक बड़ा रामबाण जो है औषधि का काम करेगा। तो ज्योग्राफी भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। एक क्लास में पॉलिटी कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे, नेक्स्ट टारगेट आपका पॉलिटी का रहेगा। इसके बाद फिर आपका नेक्स्ट मैं आगे के सब्जेक्ट लेकर के चलूंगा। बिल्कुल घबराना नहीं है, मेरे साथ हो, टेंशन नहीं लेना, तनाव नहीं लेना, सारी चीजों को लेकर के आपको निश्चिंत रहना है, ठीक है। चलो ये एक बात हो गई आपकी, क्लियर हो गया। ये टॉपिक पढ़ लेना। देखो बहुत क्वेश्चन आते हैं यहां से, और जो क्वेश्चन आएंगे वैसे महारिवीजन में भी मैं कवर कर दूंगा और आपकी चीजें हो जाएंगी। अब मुझे एक बात बताएं आप लोग, ठीक है, जो पिछला टारगेट था आपका चौथे दिन का, जो विश्व का भूगोल था, ये कैसा रहा, मतलब ये कितने लोगों ने पूरा किया, ये एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ।
कितने लोगों ने पूरा किया और कैसा लगा आपको? मतलब मैंने अभी लेटेस्ट बनाया था, अभी अभी का हाल ही का है ये, ज्यादा नहीं, एक महीने पहले पब्लिश हुआ था आपका विश्व का भूगोल ये। और ये कैसा महसूस हुआ आपको पढ़ करके? क्या आपने मैपिंग वाला सेगमेंट पूरा पढ़ लिया? क्या आपको मैपिंग पूरी समझ में आ गई? क्या आपको उत्तर अमेरिका महाद्वीप समझ में आ गया? क्या आपको दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप समझ में आ गया? क्या आपको अफ्रीका समझ में आ गया? क्या आपको यूरोप समझ में आ गया? क्या आपको एशिया समझ में आ गया? क्या आपको ऑस्ट्रेलिया समझ में आ गया? ओसेनिया समझ में आ गया? पॉलिनेशिया, मेलानेशिया, माइक्रोनेशिया समझ में आ गया? एक बार मुझे बताओ, क्या आपको लगा ये सेशन देख करके? 11 घंटे का सेशन था ये, और मुझे एक बार आप जरूर बताओ इस चीज को, मैं जानना चाहता हूं, क्योंकि देखो मैं मेहनत कर रहा हूं आप लोगों के लिए, तो एटलीस्ट आपने कैसे इसको जो है, आपको कितना कॉन्फिडेंस आया, कितना बूस्ट हुआ, और आपको लग रहा है कि एग्जाम के क्वेश्चन सब आप निकाल पाओगे यदि मैपिंग से कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा। मैप बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा पूछता है, इसमें पूरा रिवर सिस्टम से लेकर हर चीज मैंने यहाँ पे पढ़ाई है, ठीक है। तो एक बार बताएं, और सबका कंप्लीट हो गया है कि अभी बचा हुआ है, ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। डेली का टारगेट, और अपने ग्रुप में थोड़ा एक्टिव रहिए, ग्रुप में बताया करिए कैसा क्या है सारी चीजों को लेकर, ठीक है।